Students, welcome back to PSC Pi Study Circle NIOS। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 10th NIOS home science जिसका कोड है 216, उसके most important question answers Hindi और इंग्लिश दोनों मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए होने वाले हैं विद एक्सप्लेनेशन। तो वीडियो को लास्ट तक देखना बिना स्किप किए। ये question answers multiple time repeated questions हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे आपको April में अपीयर होना हो या फिर आपको October में एग्जाम देने हो। अगर home science के जो है पूरे ही चैप्टर्स के notes आपको बनाने हैं, कंप्लीट syllabus करना है, तो वो पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहाँ से आप अपने सारे चैप्टर्स के notes ईजिली बना सकते हैं। अगर आपके पास बुक्स नहीं है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर नहीं है, आप किसी कोर्स में एनरोल करना चाहते हो, solve assignment, solve practical, कोई भी चीज़ आपको चाहिए तो ये सारी चीज़ें आपको हमारे ऐप पर मिल जाती हैं। ऐप का नाम है PSC Pi Study Circle, link description box में है, उसको डाउनलोड ज़रूर से करके रखें, वो NIOS बोर्ड के बच्चों के लिए काफ़ी यूज़फुल है। इसके अलावा टेलीग्राम पर आपको सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की pdf मिल जाती हैं, तो टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए अभी हम लोग शुरू कर लेते हैं गृह विज्ञान के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स। तो इन क्वेश्चंस को आप एग्जाम से पहले ज़रूर से प्रिपेयर करके जाना, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये। बच्चों पहला क्वेश्चन आपके सामने है, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि आपके पास सारी ही latest updates and informative videos पहुंचती रहे। वीडियो को लाइक और शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलना। पहला क्वेश्चन है कि आपके हिसाब से आम आदमी को आयोडाइज्ड यानी जो आयोडीन युक्त नमक होता है उसका प्रयोग करने के लिए क्यों प्रेरित किया जाता है, है ना। आपने सुना भी होगा कि भी आयोडीन युक्त नमक जो है वो अच्छा रहता है। तो आपके हिसाब से हर कॉमन इंसान को आयोडीन युक्त नमक इस्तेमाल करने के लिए क्यों कहा जाता है, क्यों प्रेरित किया जाता है? आंसर है, आम आदमी को आयोडीन युक्त नमक का प्रयोग करने के लिए इसलिए प्रेरित किया जाता है क्योंकि ये मस्तिष्क की, किसकी, मस्तिष्क की कार्य प्रणाली को सुचारू बनाए रखने और शरीर के विकास के लिए ज़रूरी है। ठीक है, तो बेसिकली दो चीज़ों के लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये, मस्तिष्क की जो कार्य प्रणाली हो उसको ठीक तरीके से बनाए रखने के लिए और हमारी हेल्थ यानी बॉडी के डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। और इसी कमी से बौनापन और घेंघा रोग उत्पन्न हो सकते हैं। ठीक है, question, according to you why is the common man motivated to use iodized salt, यानी आपके हिसाब से कॉमन मैन को क्यों मोटिवेट किया जाता है कि वो आयोडीन युक्त नमक इस्तेमाल करें। तो देखिए ये रहा answer, the common man is encouraged to use iodized salt because it is an essential for the smooth functioning of the brain and for the development of the body. तो वही चीज़ है भाई यहाँ पर कि आपके जो ब्रेन है उसकी फंक्शनिंग जो है वो स्मूथ होती रहे और आपकी बॉडी का डेवलपमेंट होता रहे, इसीलिए कॉमन मैन को इनकरेज किया जाता है आयोडाइज्ड सॉल्ट नमक के लिए। Its deficiency can use, uh, can cause dwarfism and goitre.
यानी अगर इसकी कमी हो जाए तो उससे जो है बौनापन और घेंघा रोग हो जाते हैं। तो जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो हिंदी देख करके चीज़ों को समझ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंतु से आप क्या समझते हैं और सेल्यूलोसिक तंतु के कोई दो एग्जाम्पल दो। तो देखो, तंतु वास्तव में वस्त्र की एक मौलिक इकाई है और इसे समझने के लिए थोड़ी सी कपास लें और उसका सबसे छोटा अंश अलग-अलग निकाल लें। तो जब आप इसको प्रैक्टिकली करके देखोगे, कपास को लेकर के हाथ में, तो छोटा-छोटा उसका अंश निकाल लोगे। इसको ध्यान से देखें, ये छोटे या बड़े रेशे जैसे एक नरम संरचना है जो सफ़ेद बाल जैसी नज़र आती है। मतलब जैसे वाइट हेयर होते हैं ना, छोटे-छोटे सी, ऐसे दिखते हैं ये। वास्तव में यही क्या है, यही है तंतु। पौधों से प्राप्त तंतुओं को सेल्यूलोसिक तंतु कहते हैं, जैसे कि सूत तथा linen. What do you understand by fibre, यानी फाइबर का मतलब तंतु। तंतु से क्या आप क्या आप क्या अंडरस्टैंड करते हैं। Give two examples of cellulosic fibres, तो आपको दो एग्जाम्पल भी देने हैं। तो देखो वही चीज़ है यहाँ पर, fibre is actually a fundamental unit of fabric, यानी जो तंतु होते हैं वो फंडामेंटल यूनिट होते हैं किसकी, फैब्रिक की, यानी कपड़े की बहुत ही छोटी सी यानी मौलिक सी इकाई है। To understand this take some cotton and take out the smallest part of it separately. तो इसको अंडरस्टैंड करने के लिए आपको क्या करना है कि कपास को लेना है और उसका एक छोटा सा हिस्सा आपको अलग-अलग निकाल लेना है, फिर इसको केयरफुली देखना है। It is a soft structure like small और लार्ज फाइबर्स। ये एक छोटा सा स्ट्रक्चर होता है जैसे कि स्मॉल या फिर लार्ज फाइबर, जो कि दिखने में वाइट हेयर की तरह लगता है। This is actually the thread, और एक्चुअल में ये धागा होता है। The fibres obtained from plants are called cellulosic fibres, और जिन फाइबर्स को प्लांट से ऑब्टेन किया जाता है उनको एक्चुअल में <clears throat> सेल्यूलोसिक फाइबर बोला जाता है, जैसे कि कॉटन और लिनन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपका, एक एग्जाम्पल देकर समझाओ कि हम किस तरीके से कार्य को बेहतर क्रम से कर अपना समय और शक्ति बचा सकते हैं। बच्चों आपने सुना भी होगा कि अगर आपको कोई काम करना है तो अगर उसकी आप पहले से थोड़ी सी योजना बना लेते हो, सही तर, तरीके से बेहतर क्रम से करते हो, तो आपका उससे जो है टाइम भी बचता है और आपकी एनर्जी भी सेव होती है। तो देखो समय और शक्ति दो चीज़ ऐसी हैं जो बचानी ज़रूरी हैं। तो ये बचाने के लिए ज़रूरी है कि हम अपने काम कामों की एक सूची बनाएं, एक लिस्ट बनाएँ और उसी के हिसाब से कार्य करें। जैसे कि आप स्टूडेंट हैं तो आपकी लाइफ में पढ़ाई तो होती ही है, इसके अलावा भी कई काम होते हैं। तो आप जब क्रम से मतलब लिस्ट के अकॉर्डिंग अपने कामों को करते हो तो सारे काम कर लेते हो। घरेलू कार्यों को निपटारे के लिए उपकरणों का प्रयोग करें, जैसे कि मसाला पीसने के लिए मिक्सर ग्राइंडर, ब्रेड को टोस्ट करने के लिए टोस्टर का इस्तेमाल, कपड़े धोने के लिए वॉशिंग मशीन, है ना। तो जैसे कि आप इन कामों को करते हैं तो इससे आपकी एनर्जी सेव होती है और टाइम भी आपका बचता है। तो यही है भाई, explain by giving an example how we can save our time and energy, यानी आप अपनी टाइम एंड एनर्जी कैसे बचा सकते हैं कि एग्जाम्पल दीजिए। तो एग्जाम्पल हमने ले लिया है मिक्सर ग्राइंडर का या फिर वॉशिंग मशीन का या फिर जो है ब्रेड को टोस्ट करने के लिए टोस्टर का।
तो आपको वही बताना है कि by doing things in a better order, यानी आप चीज़ों को बेहतर ऑर्डर में कैसे कर सकते हैं। So this is necessary to to save time and energy. भाई बहुत ज़रूरी है कि हम अपना टाइम और एनर्जी को सेव करें। Let us make a list of our task and act accordingly. तो चलिए हम अपने कामों की, सभी कामों के हम लोगों को लिस्ट बनानी चाहिए और उसी के हिसाब से हमें काम करना चाहिए। Use tools to handle household task, और हमें जो है घर के कामों के लिए भी हाँ जो है टूल्स का इस्तेमाल करना चाहिए, like using a mixer grinder for grinding spices, है ना। एंड जो टोस्टर होता है टोस्टिंग ब्रेड के लिए यूज़ हमें करना चाहिए। तो इस तरीके से हम अपना टाइम एंड एनर्जी बचा सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन के बाद बच्चों हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, जो कि है रक्तहीनता। रक्तहीनता यानी खून की कमी हो जाना, जिसको एनीमिया कहते हैं। तो एनीमिया से बचाव हेतु एक गर्भवती महिला यानी प्रेग्नेंट लेडी को अपने आहार में क्या चार चीज़ें खानी चाहिए, क्या चार चीज़ों को इंक्लूड करना चाहिए। तो देखो, गर्भवती महिला को रक्तहीनता से यानी खून की कमी से बचने के लिए अपने आहार में निम्नलिखित खाद्य पदार्थों को शामिल करना चाहिए। चार चीज़ें आपसे पूछी है, हम देख लेते हैं यहाँ पर। पहली है ताज़े फल, दूसरी है हरी पत्तेदार सब्जियाँ, तीसरा है मिश्रित मेवे और चौथा अंकुरित अनाज। ठीक है, ये चार चीज़ें शामिल करने से खून की कमी नहीं हो पाती। तो वही है, what four foods items should a pregnant woman include in her diet to prevent anaemia, यानी एनीमिया यानी खून की कमी से बचने के लिए कौन से फोर फूड आइटम्स हैं जो एक प्रेग्नेंट वुमन को इंक्लूड करने चाहिए अपने डाइट में। तो देखो, a pregnant woman should include the following food items in her diet to avoid anaemia. क्या अवॉइड करेंगी वो? वही है fresh fruits, green leafy vegetables, mix nuts, sprouted grains. Next question है क्वेश्चन नंबर फाइव, गृह विज्ञान के केटरिंग क्षेत्र में, यानी गृह विज्ञान का एक क्षेत्र है बच्चों केटरिंग क्षेत्र, उसमें ज्ञान अर्जित करने के बाद आपको स्वरोजगार के कौन से दो मौके मिलते हैं, उपलब्ध उपलब्ध हो जाते हैं खुद के रोजगार के। मान लो आपने home science के फील्ड में, कैटरिंग के फील्ड में जो है ज्ञान अर्जित किया, उसके बाद आपको खुद का रोजगार करने के कौन से दो मौके मिल जाते हैं। तो देखिए वही है, गृह विज्ञान के केटरिंग क्षेत्र में ज्ञान अर्जित करने के बाद स्वरोजगार के अनेक अवसर उपलब्ध होते हैं, जिनमें दो निम्नलिखित है। पहला है हॉबी कक्षा आयोजित करना और दूसरा है कैंटीन, रेस्तरा या फिर टी शॉप आदि का खुद का मालिक बन जाना। What are the two self employment, यानी खुद के एम्प्लॉयमेंट के लिए अपॉर्चुनिटीज़ कौन सी अवेलेबल हो जाती हैं जब एक्वायर कर लेते हो नॉलेज आप किस फील्ड में, home science के कैटरिंग फील्ड में। तो वही है, after acquiring knowledge in the catering field of home science many self employment opportunities are available of which two are mention below. तो बहुत सारी सेल्फ सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हमें मिल जाती हैं, जिनमें से दो मेंशन की कर दी हैं। पहली तो है कंडक्टिंग हॉबी क्लासेस, आप हॉबी क्लासेस को कंडक्ट कर सकते हो, या फिर to become the owner of canteen, यानी आप खुद की कैंटीन खोल सकते हो, रेस्टोरेंट चला सकते हो, या फिर टी शॉप वगैरह खोल सकते हो। तो ये है हमारा ये वाला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो कि अपने दादा दादी को भाप द्वारा पकाया गया भोजन ग्रहण करने के चार लाभ लिखे। तो देखिए दादा दादी जो होते हैं वो ओल्ड एज में होते हैं ज़्यादातर, है ना। तो जब आप उनको भाप से बनाकर खाना खिलाते हैं तो वो काफ़ी अच्छा रहता है, है ना, ओल्ड एज में स्पेशली। भाप द्वारा पकाया गया भोजन ग्रहण करने के बहुत सारे लाभ हैं, जैसे कि पहला है भाप से पका भोजन सुपाच्य होता है, मतलब जल्दी पच जाता है। भाप द्वारा पके भोजन में पौष्टिकता भरपूर मात्रा में होती है, मतलब इसमें पौष्टिकता अच्छी खासी होती है। इसके अलावा ये खाना हल्का होता है और यदि मात्रा से ज़्यादा भी खा लें तो भी जल्दी पच जाता है, मतलब ज़्यादा खाने पर भी ये जल्दी पच जाता है। और भाप द्वारा पका भोजन ग्रहण करने से स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ उत्पन्न होने की संभावनाएँ भी कम होती हैं। Write four advantages of getting steam cooked, यानी वही है स्टीम कुक्ड भोजन का मतलब जो भाप से पकता है, टू योर ग्रैंड पेरेंट्स। तो there are many benefits of consuming food cooked by steam, यानी जो स्टीम से खाना बनाया जाता है उसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स होते हैं, जिनमें से हम देख लेते हैं। पहला वही है steam cooked rice is digestible, भाई डाइजेस्ट हो जाता है जल्दी। इसके अलावा food cooked by steam has a lot of nutritional value, तो इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू काफ़ी होती है। और दिस फूड इज़ लाइट, हल्का होता है ये खाना, और अगर इसको एक्सेस मात्रा में भी खा लिया जाए तो ये गेट्स डाइजेस्टेड, क्विकली डाइजेस्ट हो जाता है। Consuming food cooked by steam is less likely to cause health problems, यानी जब आप स्टीम के थ्रू बना हुआ खाना खाते हैं तो इससे हेल्थ प्रॉब्लम काफ़ी कम होती हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स हमने देख लिया है। Now let's move on to the question number seven. अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को कर लो सब्सक्राइब अगर नए हो तो, और कर रखा है तो very good. Question number seven है विटामिन बी की कमी के चार मुख्य लक्षण लिखिए। मतलब अगर आपके शरीर में विटामिन बी की कमी हो जाए तो कौन-कौन से सिम्टम्स हैं जो आपको दिखते हैं। तो देखो चार लक्षण ये हैं। पहला जीभ में छाले पड़ना, दूसरा है मुंह का पकना, तीसरा है जीभ का लाल होना, और इसके अलावा चौथा है बेरी बेरी रोग होना। So write four main symptoms of vitamin B deficiency, यानी विटामिन बी की डिफिशियंसी से फोर कौन से, विटामिन बी की डिफिशियंसी के कौन से फोर सिम्टम्स होते हैं। तो वही है भाई blisters on the tongue, blisters का मतलब छाले होना मुंह में। दूसरा है ड्राई हो जाता है माउथ आपका। तीसरा आपकी जो टंग है वो रेड हो जाती है और बेरी बेरी डिसीज आपको हो जाती है। तो ये विटामिन बी की कमी से होने वाले फोर सिम्टम्स हैं जो आपके अंदर आपको दिखने लगते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर एट है, आपके हिसाब से हमें हर दिन आठ से दस ग्लास पानी क्यों पीना चाहिए? भाई ज़्यादातर डॉक्टर्स यही सजेस्ट करते हैं कि हर नॉर्मल इंसान को दिन में आठ से दस ग्लास पानी ज़रूर से पीना चाहिए।
तो देखिए, हमें प्रतिदिन आठ दस दस ग्लास पानी इसलिए पीना चाहिए क्योंकि पहला तो यह है कि सभी शारीरिक द्रव्यों का घटक है। आपका शरीर में पानी की मात्रा काफ़ी होती है और होनी भी चाहिए, है ना। तो हमारे शरीर के अंदर जितने भी शारीरिक द्रव्य हैं उनका ये घटक है पानी जो है। इसके अलावा पानी जो है भोजन को पचाने में सहायक होता है और भोजन से प्राप्त पोषक तत्वों को शरीर की कोशिकाओं तक भी ये पहुंचा देता है। इसके अलावा यह मूत्र के रूप में हमारे शरीर के जो गंदे उत्पाद होते हैं उनको बाहर निकालने में हेल्पफुल होता है। According to you why should we drink eight to ten glasses of water daily? आपके हिसाब से आपको जो है eight to ten glass water of daily क्यों लेना चाहिए? भाई वही है, we should drink eight to ten glasses of water every day because, because क्यों भाई? पहला ये है, it is a component of all body fluids, यानी ये सब सभी जो शारीरिक द्रव्य होते हैं उनका कंपोनेंट होता है, ठीक है, घटक है। It helps in digestion of food, मतलब फूड को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है, ट्रांसपोर्ट करता है न्यूट्रिशंस को जो कि ऑब्टेन होते हैं फूड से, तो जो सेल होती हैं बॉडी की उन तक वो पहुंचा देता है। और it helps in exerting the waste products of our body in the form of urine, यानी यूरिन की फॉर्म में जो बॉडी के अंदर वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं उनको ये एक्सर्ट कर देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन नंबर नाइन। आप रसोई घर में काम कर रहे हैं और सडनली आपको रसोई गैस एलपीजी के रिसाव की दुर्गंध आती है। कितनी बार ऐसा होता है कि किचन से स्मेल आती है किस चीज़ की? गैस लीकेज की, ठीक है। तो आप क्या करोगे उस सिचुएशन में? आंसर है, अचानक रसोई में गैस के रिसाव की दुर्गंध आने पर हम निम्नलिखित उपाय करेंगे। पहला है खिड़कियां खोल देंगे, दूसरा है घर के सभी सदस्यों के साथ खुली हवा में निकल जाएंगे, तीसरा है माचिस इत्यादि का प्रयोग नहीं करेंगे, इसके अलावा बिजली के किसी भी स्विच को ऑन नहीं करेंगे, लीक करने वाले सिलेंडर को बाहर खुली हवा में रख देंगे और अग्निशमन दस्ते या गैस आपूर्ति के आपातकालीन सहायता नंबर पर फ़ोन करेंगे। तो ये कुछ तरीके हैं कि अगर आपको लीकेज फील हो मतलब घर के अंदर, तो आप इन तरीकों को अपनाएंगे। You are working in the kitchen, suddenly you get LPG. There is a false smell of leakage. What would you do? मतलब वही है, आप किचन में काम कर रहे हो, सडनली आपको स्मेल आती है एलपीजी लीकेज की, आप क्या करोगे? तो देखो, if there is a sudden smell of gas leakage in the kitchen, we will do the following measures. हम ये वाले मेजर्स लेंगे। पहला ही है, we will open the windows, हम विंडोज ओपन करेंगे। Will go outside in the open air with the members of the house, घर के सभी लोगों को लेकर के बाहर खुली हवा में चल, चले जाएंगे। Will not use matches etcetera, मतलब माचिस वगैरह नहीं जलाएंगे। Not turn on any electrical switch, किसी भी इलेक्ट्रिकल स्विच को ऑन नहीं करेंगे। Keep the leaking cylinder outside in the open air, मतलब जो लीकिंग सिलेंडर है उसको खुली हवा में बाहर रख देंगे और हम कॉल करेंगे फायर ब्रिगेड को या फिर इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर पे गैस सप्लाई की जो होती है उस पर हम कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके माइंड में कोई और पॉइंट हो इस क्वेश्चन के आंसर रिलेटेड तो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, टाई एंड डाई जो बंधेज होती है वे उसकी तीन तकनीकों को संक्षेप में आपको समझाना है। टाई एंड डाई बंधेज की तीन टेक्निक्स आप लोगों को बतानी है, वो भी छोटे करके, है ना, कम शब्दों में। लॉन्ग में आए तो थोड़ा सा लॉन्ग आप इसको कर दोगे। तो देखो, बंधेज तकनीक का प्रयोग करके डिज़ाइन बनाने की अनेक तकनीक हैं, जिनमें तीन निम्नलिखित हैं। पहला है गोला बनाना। कपड़ा लीजिए और उसे घुमाकर या मोड़कर गोला बना लीजिए और अव्यवस्थित रूप से कपड़े को विभिन्न स्थानों पर बांध लीजिए। अब कपड़े पर रंगाई करें और सूखने के बाद उसे खोल लें। रंगाई किए गए इस कपड़े पर मार्बल का प्रभाव होगा। दूसरा है बांधना या बाइंडिंग। बांधना जैसे कि नाम से स्पष्ट है, कपड़े दुपट्टे मेजपोश या चादर को एक बिंदु से उठाकर समान दूरी पर धागे से बांध लें। तीसरा है गांठ बांधना। तो देखो, डिज़ाइन के अनुसार कपड़े पर गांठ बांध लें और फिर रंगाई करें। तो ये टाई एंड डाई बंदेज की तकनीक जो है इसको हमने तीन तकनीकों को समझाया है। तो वही है क्वेश्चन, देखो इंग्लिश में भी briefly explain the three techniques of tie and dye यानी बंधेज। तो there are many techniques of making design using bandhej techniques in which three are as follows. मतलब बहुत सारी ऐसी टेक्निक हैं जो हम बंधेज से डिज़ाइन यूज़ करते हुए, मतलब बंधेज टेक्निक से डिज़ाइन कर सकते हैं। उनमें से तीन जो है मेन वो नीचे हैं। पहला है आपको एक सर्कल मेक करना है, मेकिंग अ सर्कल, है ना। तो take a cloth and make a circle by rolling और फोल्डिंग इट। तो आपको एक कपड़ा लेना है और उसका एक सर्कल बनाना है, उसको रोल और फोल्ड करते हुए। Tie the cloth haphazardly at different places, मतलब आपको उस क्लोथ को टाई करना है और उसमें जो है आपको ये देखना है। नाउ डाई द फैब्रिक, उसके बाद आपको फैब्रिक को डाई करना है। ओपन इट आफ्टर ड्राइंग, और जब ये ड्राई हो जाए, सूख जाए, तो इसको आपको ओपन करना है। The dyed fabric will have a marble effect. ये जो ड्राई फैब्रिक है, डाइड फैब्रिक है, उस पर एक मार्बल इफेक्ट आपको दिखेगा। तो ये तो हो गया सर्कल मेक करते हुए। दूसरा है टाइंग और बाइंडिंग, यानी टाई या फिर बाइंड करते हुए। तो टाई अ क्लॉथ, आपको एक क्लॉथ टाई करना है, स्कार्फ या फिर टेबल क्लॉथ और फिर sheet from a point and tie it with a thread at equal distance. तो एक पॉइंट से लेकर के दूसरे पॉइंट पर आपको इसको टाई करना है इक्वल डिस्टेंस से, एक थ्रेड से। इसके अलावा थर्ड वही है नॉट टाइंग, यानी गांठ बांधना, ठीक है। तो according to the design tie the knot on the fabric and then dye it, यानी डिज़ाइन के अकॉर्डिंग कपड़े पर आप जो है नोट कर लें, मतलब गांठ बांध लें और फिर इस पर डाई करें, रंगाई करें। तो ये तीन टेक्निक्स हैं किसकी, टाई एंड डाई की, यानी बंधेज की। इनको ब्रीफली हमने एक्सप्लेन कर लिया है। अगला क्वेश्चन बच्चों हमारे सामने है क्वेश्चन नंबर इलेवन, अपने घर की बिजली के उपकरण व तारों की सुरक्षा की जांच करने के लिए किस बात, कैसी बातें ध्यान में रखनी चाहिए, एक सूची बनाइए। अच्छा बच्चों, अगर आपको ये pdf चाहिए तो ये मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप ये pdf ले सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं इसकी।
तो देखो, कुछ उपाय निम्नलिखित हैं जिससे तारों की सुरक्षा और बिजली के उपकरण की जांच की जा सकती है। <clears throat> पहला ये है कि केवल आईएसआई मार्क वाले इलेक्ट्रिकल उपकरणों का ही इस्तेमाल करें। दूसरा है, बिजली के किसी तार को किसी ऊष्मन उपकरण से क्रॉस ना करें। तीसरा है, प्रयोग ना होने वाले सभी सॉकेटों को सुरक्षा प्लगों या चिपकने वाली टेप से बंद कर दें। और इसके अलावा कभी भी तार को खींचकर प्लग से के सॉकेट से बाहर ना निकालें, प्लग को आराम से पकड़कर ही बाहर निकालें। What things should be kept in mind while checking the safety of electrical equipment and wires of your house? Create a checklist. यानी आप जो है कौन-कौन सी चीज़ें दिमाग में रखेंगे जब आप अपने घर की बिजली के उपकरण व तारों की सुरक्षा की जांच करेंगे। तो, तो बताओ, एक चेकलिस्ट आपको बनानी है इसकी। आंसर वही है, पहला पॉइंट है use only ISI marked electrical equipment, यानी आपको केवल आईएसआई मार्क्ड इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट ही यूज़ करने हैं। दूसरा है do not cross any electric wire with any heating appliance appliance, यानी आपको बिजली के किसी तार को किसी भी, अ, ऊष्मन उपकरण से क्रॉस नहीं करना है, ठीक है, हीटिंग अप्लायंस से। इसके अलावा close all sockets not in use with safety plugs और एडेसिव टेप, यानी प्रयोग ना होने वाले जो सभी सॉकेट हैं आपके घर में उनको सुरक्षा प्लगों या फिर चिपकने वाली टेप से आपको क्लोज करना है। इसके अलावा never pull the plug out of the socket by pulling on the cord, यानी कभी भी आप तार को प्लग से, कभी भी आप तार को खींचकर प्लग को सॉकेट से बाहर ना निकालें। Pull out the plug only by holding it, यानी प्लग को आपको पकड़ के ही बाहर निकालना है। तो ये कुछ तरीके हैं जिनसे आप अपने घर की बिजली के उपकरण और तारों की सुरक्षा की जांच करने के लिए ध्यान रखोगे, और हमने एक चेकलिस्ट यहाँ पर बना दी है। अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने है क्वेश्चन नंबर 12, जो कि है घर पर पकोड़े तलते समय आपको क्या सावधानियां बरतनी चाहिए ना। पकोड़े तो आपने हो सकता है आपने ना तले हों, लेकिन आपके घर में तो तले जाते होंगे। तो जब ये काम होता है तो कौन सी बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए। तो देखिए, घर में पकौड़े तलते समय निम्नलिखित सावधानियां, मतलब कौन-कौन सी ऐसी जो है प्रिकॉशंस हैं जो आपको लेनी है। पहली है, पकौड़े बनाने के लिए जिन सामग्रियों का इस्तेमाल किया जा रहा है उसकी गुणवत्ता की जांच कर लें। मतलब चाहे आप आलू के बना रहे हो, किसी भी चीज़ के आप पकौड़े तल रहे हो, तो पहले देख लो जो जो चीज़ें आप उसमें इस्तेमाल कर रहे हो वो अच्छी हैं, अच्छी क्वालिटी की हैं, साफ़ सुथरी हैं नहीं। दूसरा है, पकौड़े तलते समय गैस की आंच धीमी रखें, मीडियम बिल्कुल रखें आप, है ना। पहले तेल को तेज़ गरम करें और उसके बाद ना उसको थोड़ा सा ठंडा होने पर ही उसमें पकौड़े डालें, ठीक है। अगर आप ज़्यादा गर्म तेल में डालोगे ना तो उससे तेल की छींटें आपके ऊपर आने का खतरा रहता है।
इसके अलावा आप तले हुए जो है पकौड़ों को पहले टिश्यू पेपर में रखें ताकि जो एक्स्ट्रा उसमें ऑयल है वो सारा टिश्यू पेपर में जो है वो निकल जाए, ठीक है। तो वही है भाई, देखो इंग्लिश में भी what are three precautions you should take while frying pakoras at home, यानी वो कौन कौन सी तीन सावधानियाँ हैं, तीन क्या चार भी हैं यहाँ पर, जो आपको पकोड़ा फ्राई करते टाइम ध्यान रखनी चाहिए। तो वही अभी पहले check the quality of the ingredients being used for making pakoras, यानी आप प्रोडक्ट्स की, मतलब जो भी आप उसमें इंग्रेडिएंट, सॉरी प्रोडक्ट नहीं, इंग्रेडिएंट जो भी आप उसमें यूज़ कर रहे हो उसकी आप क्वालिटी पहले देख लो। इसके अलावा while frying pakoras keep the gas flame on low, यानी जब आप पकौड़ा तल रहे हों तो उस टाइम पर गैस फ्लेम को लो रखें। First heat the oil fast, यानी पहले आप तेल को तेज़ी से गर्म कर लें। After that only after it cools down a bit, लेकिन उसके बाद जब थोड़ा सा ये यू नो कूल डाउन हो जाए, put the pakoras in it for frying, तब पकौड़े उसके अंदर डालें तलने के लिए। First keep the fried pakoras in tissues paper so that all the oil of pakoras gets squeezed into the tissue paper. और खाने से पहले आप पकोड़े को पहले टिश्यू पेपर पर रखें ताकि जो उसमें एक्स्ट्रा ऑयल है वो भी स्क्वीज्ड हो जाए टिश्यू पेपर के अंदर ही। तो ये सावधानियां हैं जो आपको पकोड़ा तलते टाइम जो है ध्यान रखनी है। Now let's see question number thirteen जो कि है ऐसे चार तरीके बताएं जिनके माध्यम से दालें दैनिक आहार की पौष्टिकता में वृद्धि कर सकें। मतलब जो आप दाल खाते हो अपने डेली फूड में, ठीक है, डेली डाइट में, तो दालें आपके आहार की पौष्टिकता में वृद्धि कैसे कर सकती हैं? आंसर है दालें जो है विटामिन बी, कैल्शियम और आयरन का मुख्य स्रोत है। मतलब दालों के अंदर आपको विटामिन बी, कैल्शियम और आयरन काफ़ी मात्रा में मिलता है। इसके अलावा ये प्रोटीन का मुख्य स्रोत है। इसके अलावा एक पौष्टिक आहार है और इससे हमारे आहार में विविधता आती है। मतलब दाल को आप मल्टीपल टाइप से आप पका सकते हो, कई कई तरीके से आप दाल को पका सकते हो। तो वही अभी देखो mention four ways in which pulses can increase the nutritional value of the daily diet, यानी आपको फोर वेज मेंशन करने हैं जिसकी जैस जिससे कि जो दाल होती हैं, पल्सेस होती हैं, वो हमारी न्यूट्रिशनल वैल्यू को जो है इंक्रीज कर देती हैं हमारी डेली डाइट में। तो आंसर वही है, pulses are an important source of vitamin B, यानी जो दाल होती है वो विटामिन बी का एक मेन सोर्स होती है, इंपॉर्टेंट सोर्स होती हैं, कैल्शियम मिलता है इनमें और आयरन मिलता है। It is the main source of protein, और प्रोटीन का भी ये मेन सोर्स है। It is a nutritious diet, ये एक न्यूट्रिशियस डाइट है, एक पौष्टिक आहार है और it brings variety to our diet, और ये हमारी डाइट में काफ़ी वैरायटी ले आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो कि है आप अपने मित्रों को चार सुझाव दीजिए जिनके द्वारा वह रसोई घर में कार्य करते समय ऊर्जा की बचत कर सकते हैं। इनफैक्ट ये चीज़ें आपको भी पता होनी चाहिए कि भी आप जब किचन में काम करते हैं तो उस टाइम पर आप ऊर्जा एनर्जी सेव कैसे कर सकते हैं।
आंसर है ऊर्जा की बचत के लिए मित्रों को चार सुझाव निम्नलिखित हैं। पहला है कि सबसे पहले गतिविधियों को संयोजित करें, ठीक है, यानी first of all combine the activities, जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनको कंबाइन करें कि आपको करना क्या क्या है। इसके अलावा श्रम को बचाने के लिए उपकरणों का प्रयोग करें, यानी use tools to save labour, है ना। जैसे कि हमने पीछे भी देखा था कि अगर आपको किचन में मतलब मसाला पीसना है तो आप मिक्सर ग्राइंडर का यूज़ करें, ठीक है। तो ऐसे ऐसे सामानों का आप इस्तेमाल करें। कार्यों को पूरा करने के लिए सही क्रम का अनुसरण करें, यानी follow the correct sequence to complete the task. और कार्यों को कई इकाइयों में विभाजित करें, यानी divide the work into several units. तो ये आप जब किचन में काम करेंगे तो इससे आपकी ना एनर्जी सेव होगी, ये सारे स्टेप्स को फॉलो करते हुए और इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप पहली बार गर्भवती बनी महिला को भोजन में सहायता कर रहे हैं और उस महिला को इस समय अच्छा भोजन करने के चार कारणों का तर्क प्रस्तुत करें। यानी कोई लेडी है जो फर्स्ट टाइम प्रेग्नेंट है, you are helping a woman who has become pregnant for the first time with food, तो फूड आप कैसे उसको सजेस्ट करेंगे, है ना। Argue four reasons for the women to eat well at this time, और आप तर्क बताइए कि भाई इस टाइम पर जब तुम अच्छा भोजन करोगी तो उससे क्या बेनिफिट्स हैं। तो देखो पहली चीज़ ये है कि अत्यधिक मिर्च मसाले एवं तले हुए भोजन का सेवन ना करें, यानी do not consume excessive chilli spices and fried fruits, क्योंकि ये अच्छा नहीं होता ना गर्भवती महिला के लिए ना शिशु के लिए। दूसरा है स्वयं एवं विकसित हो रहे भ्रूण को सभी आवश्यक पोषक तत्व उपलब्ध कराने के लिए संतुलित आहार लें, जिनमें कि दूध, दही, पनीर, फल, हरी पत्तेदार सब्जियां, ये सब शामिल हो। यानी take a balance diet to provide all the essential nutritions to yourself and the developing fetus. यानी आपको बैलेंस डाइट लेनी है, प्रोवाइड करनी है प्रेग्नेंट वुमेन के लिए भी और जो बच्चा डेवलप हो रहा है उसके लिए भी, ठीक है। जिनमें है these include milk, yogurt, cheese, fruits, green leafy vegetables etcetera. Next है कि अंकुरण का भी सेवन आप कर सकती हैं, यानी you can also consume sprouts. और पूरी नींद लेना भी बहुत ज़रूरी है और तनाव मुक्त रहें, take full sleep and be stress free. तो ये फर्स्ट टाइम प्रेग्नेंट वुमेन को आप सजेस्ट कर सकते हैं कि अच्छा खाना, अच्छा सोना उसके लिए और उसके होने वाले बेबी के लिए कितना ज़रूरी है। <coughs> चलिए सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, संक्रामक रोगों को फैलने के तीन माध्यमों का वर्णन करिए, है ना, कि संक्रामक रोग क्यों फैलते हैं, किस मीडियम से फैलते हैं। तो तीन मीडियम आपको बताने हैं। तो देखो बच्चों, संक्रामक रोगों के फैलने के अनेक माध्यम हैं, जिनमें से तीन निम्नलिखित हैं। यानी डिस्क्राइब करिए थ्री मेथड्स को, थ्री मोड्स को जो स्प्रीड होता है इन्फेक्शियस डिसीज़ को, जो जिसकी वजह से इन्फेक्शियस डिसीज स्प्रीड होती है।
पहला है वायु, है ना, यानी एयर। तो वायु के माध्यम से अनेक रोग फैलते हैं, जैसे कि संक्रमित व्यक्ति द्वारा खांसने या छींकने से रोग के कीटाणु वायु में प्रभावित हो जाते हैं और स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में प्रवेश कर लेते हैं। यानी many disease spread through air, बहुत सारी डिसीज एयर के थ्रू स्प्रेड होती हैं। For example when an infected person coughs और स्नीजेज, यानी मान लो कोई बीमार या इन्फेक्टेड इंसान है, वो छींकता है या खांसता है तो जो जर्म्स होते हैं डिसीज़ के, सो जब एक इन्फेक्टेड पर्सन कफ करता है, स्नीज करता है, तो उसके थ्रू जो है जर्म्स, उस डिसीज़ के जर्म्स जो है वो एयर में आ जाते हैं और जो दूसरे लोग हेल्दी पर्सन होते हैं उनकी बॉडी में भी वो एंटर कर लेते हैं इस तरीके से, ठीक है। आ, इसके अलावा है पानी। तो देखो जल के माध्यम से भी जो संक्रामक रोग होते हैं वो फैलते हैं। अगर हम गंदे जल को पीते हैं तो इससे शरीर में रोग उत्पन्न हो जाएगा और इस तरीके से जल के माध्यम से संक्रामक रोग फैलते हैं। यानी water, infectious disease also spread through water, यानी इन्फेक्शियस डिसीज जो होती है वो वाटर के थ्रू भी स्प्रेड होती है। If we drink dirty water so it will cause disease in the body. गंदा पानी पीते हैं तो उससे हमारी बॉडी में वो डिसीज एंटर कर लेती है। In this way infectious disease spread through water. तो इस तरीके से जो इन्फेक्शियस डिसीज होती है वो वाटर के थ्रू भी फैलती है। नेक्स्ट है संपर्क करने से, यानी कॉन्टैक्ट से। तो देखो जब हम एक ऐसे रोग के संक्रमित व्यक्ति के साथ हाथ मिलाते हैं तो उस रोग के कीटाणु हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। या जब संक्रमित व्यक्ति का सामान हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि उसका रुमाल या खिलौने या अन्य वस्तुएं, तो उससे भी हम भी इफेक्टेड हो जाते हैं। यानी कॉन्टैक्ट से when we shake hands with an infected person of such disease, यानी जब हम हैंडशेक करते हैं किसी भी इन्फेक्टेड पर्सन से उस डिसीज़ के, तो वो जो जर्म्स होते हैं उस डिसीज़ के वो हमारी बॉडी में भी एंटर कर देते हैं। या फिर जब हम कोई सामान उस इन्फेक्टेड पर्सन का यूज़ करते हैं लाइक हैंकरचीफ या फिर टॉयज़ या फिर अदर थिंग्स, तो उससे भी हम इन्फेक्टेड हो जाते हैं। सो ये हमने डिस्क्राइब किए हैं three modes of spread of infectious disease को। आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। Now let's see next question which is question number 17 कि अपने पेयजल को यू नो प्रदूषित होने से बचाने के तीन तरीके बताइए। यानी give three ways to save your drinking water from contamination. तो कॉन्टेमिनेशन यानी संदूषित होने से बचाने के तीन तरीके, जिस पानी को आप पीते हो उसको संदूषित होने से बचाने के लिए तीन तरीके आपको बताने हैं। तो देखो जल को संदूषित होने से बचाने के लिए तीन तरीके निम्नलिखित हैं। सो देखिए give three ways to save your drinking water from contamination. पहला है कि पानी को गंदे हाथों या बर्तन से संदूषित नहीं किया जाना चाहिए, यानी आपको क्या नहीं करना चाहिए, water should not be contaminated by dirty hands और यूटेंसिल्स। दूसरा है पीने तथा भोजन पकाने के पानी को साफ बर्तन में रखना, ठीक है।
और उसे एक साफ सुथरे स्वच्छ स्थान पर रखें। यानी कि ड्रिंकिंग एंड कुकिंग वाटर, जो आपका ड्रिंकिंग और कुकिंग वाटर है उसको क्लीन वेसल में लें, साफ सुथरे बर्तन में लें और उसको एक क्लीन प्लेस पर ही आपको रखना है। इसके अलावा जल के स्रोत सीवेज से प्रदूषित ना हो, यानी water sources should not be polluted by sewage. So ये हमने देखा है कि अपने पीने के पानी को संदूषित होने से यानी कंटामिनेशन होने से बचाने के कौन से तीन तरीके हैं। Now let's see the next question which is question number 18। Question number 18 है कि कपड़े धोते समय उन्हें रगड़ने के चार तरीकों का उल्लेख करें और बताएं कि धोए जाने वाले कपड़ों के लिए कितने उपयुक्त हैं। तो देखो, mention four methods of drying clothes while washing them and state how many of them are suitable for the clothes to be washed. कपड़े पर घर्षण लगाने के चार तरीके हैं, यानी there are four ways of applying friction to the cloth, यानी फ्रिक्शन के फोर वेज हैं। पहला है कपड़े के मिट्टी लगे भाग को साबुन के घोल में दोनों हाथों से तीव्रता से रगड़ने से बड़े वस्त्र के किसी छोटे भाग को साफ करने के लिए ये विधि उपयुक्त है। यानी this method is suitable for cleaning a small part of a large garment, यानी बड़ा सा गारमेंट है उसका एक छोटा सा पार्ट है जो डर्टी है उसको क्लीन करना है। तो by vigorously rubbing the soil, soiled part of the cloth with the soapy solution with both hands, soapy solution से आपको दोनों हाथों उसको रगड़ना है। दूसरा है कपड़े के गंदे भाग को साबुन के घोल में मसलना व निचोड़ना। तो यह नाजुक कपड़ों के उपयुक्त लिए उपयुक्त विधि है, जैसे कि सिल्क, लेस या फिर ऊनी। तो rubbing the soiled part of the cloth in soap solution and wringing it in a suitable method for delicate clothes like silk हो गया, लेस या फिर वूल। नेक्स्ट है गंदे कपड़े पर साबुन लगाने के बाद थापी से उसे पीटना। ये विधि बड़े कपड़ों के लिए उपयुक्त है, जैसे कि चादर हो गया, पर्दे इत्यादि। यानी after applying soap on the dirty cloth beat it with a thapi. This method is suitable for large large clothes like bedsheets, curtains etcetera. Next है गंदे भाग पर साबुन लगाकर उसे रगड़ने वाला ब्रश से रगड़ें, यानी apply soap on the dirty part and rub it with a scrubbing brush. तो ये कपड़े धोते समय उन्हें रगड़ने के चार तरीके हैं जिनका हमने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है, जिनको हमने यहाँ पर, ठीक है, और धोए जाने वाले कपड़ों के लिए कितने उपयुक्त हैं हमने यहाँ पर ये भी बताया है। Now let's see question number 19। चार ऐसे तरीकों की पहचान कीजिए जिससे घर के भीतर वायु प्रदूषण होता है और उससे बचने के उपाय भी आपको सुझाने हैं। यानी घर के अंदर जो एयर पोल्यूशन है उनके ऐसे कौन से तरीके हैं जो आप पहचान कर सकते हो। तो देखो ऐसे चार तरीके निम्नलिखित हैं जिनसे घर के भीतर वायु प्रदूषण होता है, यानी following are the four ways by which indoor air pollution and occurs. देखो बाहर तो होता ही है लेकिन घर के भीतर वायु प्रदूषण होता है, कौन से तरीके हैं? पहला है लकड़ी का कोयले जलाकर भोजन पकाना, यानी cooking food by burning charcoal. घर के भीतर किसी प्रकार के उद्योग का संचालन करना, यानी carrying on any kind of industry. आप घर में ही कोई इंडस्ट्री चला रहे हो, ऐसा काम कारोबार कर रहे हो जिससे कि ईंधन वो निकलता है, मतलब धुआं वगैरह विद इन द हाउस।
इसके अलावा कम, बंद कमरे में अधिक तेलयुक्त भोजन पकाना, यानी cooking food containing more oil in a closed room, है ना। नेक्स्ट है, एक छोटे कमरे में बहुत सारे लोगों का होना या पर्याप्त संवातन ना होने की वजह से घर के भीतर वायु प्रदूषण हो सकता है। यानी भाई वही है आपका indoor air pollution can occur due to many people in a small room, मतलब काफ़ी लोग हैं, रूम छोटा है तो उसकी वजह से भी एयर पोल्यूशन हो जाता है। और लैक ऑफ एडिक्वेट वेंटिलेशन या फिर वेंटिलेशन कम हो तो भी उसकी वजह से हो जाता है। अब देखो सजेशन क्या है, सुझाव है कि घर की खिड़कियाँ व दरवाजे खुले रखें और अपनी निकासियों की सफाई करो। यानी सजेशन है keep the windows and doors of the house open and clean your exit, जहाँ से आप एग्जिस्ट करते हो वहाँ की सफाई रखो। सड़े हुए कचरे को उचित निपटा निपाटन करें और निपटान करें सॉरी, और कूड़े को अव्यवस्थित रूप से ना फेंकें। यानी आपको क्या करना है, dispose of rotten waste properly and do not throw litter haphazardly. इसके अलावा बगीचे के कचरे की जलाई करें, है ना, तो बर्न गार्डन वेस्ट एसेट्रा। तो ये सारे तरीके हैं जो हमें पहचान कराते हैं कि घर का जो हमारे अंदर का एयर है वो भी पॉल्यूटेड है और उससे बचाव के उपाय भी हमने सुझाए हैं। नाउ लेट्स सी बच्चों the last and final question of this video. I hope आप अभी तक बने हुए हैं and that's very good if you are still connected. तो ये जो क्वेश्चन है वो है उपभोक्ता की कोई तीन जिम्मेदारियाँ लिखिए, यानी कंज्यूमर की थ्री रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपको बतानी है। आप खुद भी कंज्यूमर हो, है ना, जो भी देखो उपभोक्ता होता कौन है, यानी जो भी कोई किसी वस्तु का उपभोग करता है वो उपभोक्ता होता है। तो हम में से सभी लोग हर एक मतलब किसी न किसी चीज़ का उपभोग करते हैं, चाहे वो खाने की वस्तु हो, पहनने की वस्तु हो, है ना। तो जो कोई उपभोक्ता, हम सभी नॉर्मली उपभोक्ता ही होते हैं। तो किसी प्रकार की धोखाधड़ी से बचने के लिए आपको बिल, रसीद, रिकॉर्ड और गांधी कार्ड जो है उसको संभाल कर रखना चाहिए। यानी you should keep the bill, receipt, record and Gandhi card carefully to avoid any kind of fraud. इसके अलावा दुकानदार द्वारा दुर्व्यवहार किए जाने पर आप अपनी शिकायत एक सुव्यवस्थित ढंग से कर सकते हैं और करनी चाहिए। यानी in case of misbehaviour by the shopkeeper, अगर शॉपकीपर आपके साथ मिसबिहेव करें so his complaint should be made in an orderly manner. इसके अलावा यदि आपको ऐसा लगे कि आपको धोखा दिया गया है तो उसकी शिकायत आज संगठित रूप से कर सकते हैं। उपभोक्ता समिति जैसे कि उपभोक्ता फोरम और उपभोक्ता शिकायत जेएफ निवारण फोरम ऐसी समस्याओं के लिए पूरी तरीके से अधिकृत है। यानी if you feel that you have been cheated you can complain today in an organised manner. Consumer forums like Consumer Committee and Consumer Grievance uh, Redressal Forum are fully authorized uh, to deal with such problems. So with this हमने इस वीडियो में 20 most important with answers and with explanation discuss किए हैं uh, in both mediums Hindi and English. I hope आपने अच्छे से समझ लिए होंगे।
बच्चों, अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। ये पीपीटी मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एंड चाहे आप April में अपीयर होने वाले हैं या फिर October में एग्जाम देने हैं तो आप इन क्वेश्चन आंसर्स को ज़रूर प्रिपेयर करें। एंड सभी चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशन यानी प्रॉपर Notes का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इसके अलावा जो हमारा ऐप है उसको ज़रूर से डाउनलोड करके रखें ताकि ऐप पर आपको सभी यूज़फुल चीज़ें मिलती रहें। अगर आपके पास इंग्लिश सब्जेक्ट है तो मेरा दूसरा चैनल है which name is let, that means LEARN ENGLISH BY TABASSUM, उसको भी सब्सक्राइब कर लें क्योंकि वहाँ पर आपको NIOS की इंग्लिश पढ़ने को मिल जाती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स, चैप्टर्स की एक्सप्लेनेशन, तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और अगर आपको हमारी टीम से कनेक्ट होना है, पर्सनली हमसे जुड़ना है, तो हमारा एक ब्लॉग चैनल है जिसका नाम है हैदर तबस्सुम, उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए, do like, share, comment and subscribe. See you in the next video. Till then keep studying in Pi Study. Thank you so much and good bye.